गुड इवनिंग, आप सभी को सुभाष का नमस्कार। और आप सभी के लिए रेलवे की तरफ से बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है कि जो रेलवे डी ग्रुप का रिजल्ट है उसकी डेट अनाउंस कर दी है रेलवे ने कि उनका डी ग्रुप का जो रिजल्ट है हमारा वो कब डिक्लेयर किया जाएगा। थोड़े दिनों पहले जो नोटिस आया था जिसमें आपको फिजिकल के लिए बता दिया था कि फिजिकल आपके जनवरी के फर्स्ट वीक से स्टार्ट हो जाएंगे और अब फाइनली रिजल्ट कब डिक्लेयर होगा उसका भी उन्होंने नोटिस जारी कर दिया है अभी थोड़ी देर पहले। थोड़ी देर पहले सभी जो आरआरबीज हैं उनकी वेबसाइट के ऊपर आपको रिजल्ट से संबंधित जो नोटिस है वो मिल जाएगा। और ये जो नोटिस है ये हमारे Telegram चैनल पर आपको मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहाँ पर लिंक को आप ज्वाइन करोगे तो जैसे हमारे ग्रुप के अंदर आप आओगे तो वहाँ पर आपको ये नोटिस मिल जाएगा। अब देखते हैं इस नोटिस में रेलवे ने क्या कहा है। तो रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड, फिर नीचे देखो सी एन नंबर एक जीरो ओब्लिक दो हज़ार उन्नीस level one post, requirement of the various post of level one to one of seventh C P C matrix. फिर नोटिस में देखो क्या बता रखा है। फर्स्ट पॉइंट में देखते हैं कि फर्स्ट पॉइंट में बोला गया है C B T above C N number was held multiple phases. सात आठ दो हज़ार बाईस से आपका एग्जाम स्टार्ट हुआ था और लास्ट जो एग्जाम था वो था ग्यारह दस दो हज़ार बाईस को। फिर सेकंड जो पॉइंट है उसी के अंदर आपको बोला गया है कि the result of CBT shortlisting candidate of physical efficiency test PET current under process and and the result of tentative schedule to the publish in official website RRBs on before चौबीस बारह दो हज़ार बाईस को, यानी कि चौबीस दिसंबर से पहले पहले आपका जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा रेलवे के द्वारा। फिर नेक्स्ट आपको बोला गया कि the eligible candidate exiting और to qualified in CBT are advise to be ready for physical efficiency. यानी ये जो आपको बोला गया है इस नोटिस के अंदर थर्ड पॉइंट के अंदर, इसमें बोला गया है कि आपको जो फिजिकल से संबंधित नोटिस था वो ऑलरेडी उन्होंने आरआरएल के जितने भी जोनल है रेलवेज वहाँ पर ऑलरेडी बता दिया गया था कि जनवरी के अंदर आपके जो फिजिकल है वो बिल्कुल स्टार्ट हो जाएंगे। तो आपको रेडी रहने के लिए उन्होंने इस नोटिस पॉइंट नंबर थर्ड के अंदर बोला है कि आप फिजिकल के लिए बिल्कुल रेडी रहे कि ये आपका फिजिकल जो आगे नहीं खिसकेगा, जो फिक्स शेड्यूल उन्होंने दिया है आपके जनवरी का उसी के अंदर होगा। फिर आगे बताया है फोर्थ पॉइंट में कि कैंडिडेट और the advice for refer only of the official website, यानी कि आपको जो भी अगर कोई लेटेस्ट अपडेट चाहिए वो सभी आपको आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर मिलेगी। किसी भी प्रकार के भ्रम में आपको आना नहीं है। अब आपके पास बहुत कम वक्त बचा है, अगर जिसके भी पचास, पचास प्लस या पचपन प्लस नंबर बन रहे हैं किसी भी जोन से, तो वो अपनी फिजिकल की तैयारी अभी से स्टार्ट कर दो। फिजिकल में क्या-क्या होगा, कौन-कौन से इवेंट होंगे फिजिकल में, उसके लिए हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे पूरे डिटेल से, किस प्रकार से आपको फिजिकल की तैयारी करनी है और किस प्रकार से आपको बहुत ही कम वक्त के अंदर आप फिजिकल क्वालिफाई कर सकते हैं। तो उसके लिए हम नेक्स्ट वीडियो में लेके आएंगे सारी डिटेल से चीज़ें। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखना। चैनल पे अगर पहली बार है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। Okay bye.